प्रिय विद्यार्थी, आज बीएससी द्वितीय वर्ष प्रथम प्रश्न पत्र के फैमिली डिस्क्रिप्शन में Asteraceae फैमिली का चर्चा हम लोग करेंगे। इस फैमिली का चर्चा करने के पहले हम लोग इस फैमिली से थोड़ा फैमिलियर होना चाहेंगे। इसका तरीका ये है कि कुछ महत्वपूर्ण पौधा इसका देखा जाए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण फैमिली है और प्रायोगिक परीक्षा में भी जब किसी छोटे फूल को परीक्षक देना चाहता है तो उसमें इसके सदस्यों को दिया जाता है अनिवार्यतः, क्योंकि इसमें जिसे आप फूल समझते हैं वह तो फूल है ही नहीं, वह इन्फ्लोरेसेंस है। अब जैसे देखिए सूर्यमुखी या गेंदा आप कहें तो गेंदा का जो मैरीगोल्ड है, गेंदा का जो फूल होता है, एक फूल जो माला में पिरोया जाता है वो फूल नहीं है, वो हेड या कैपिचुलम नाम का उसका इन्फ्लोरेसेंस है और उसमें सैकड़ों छोटे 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 फूल होते हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि इसके फूल छोटे होने के लिए प्रायोगिक कार्य में विद्यार्थियों को दिया जाता है उनके करने की क्षमता देखने के लिए। <coughs> तो सामान्य तौर पे वीड देखा जाता है प्रैक्टिकल के लिए, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि तीन प्लांट दाहिने तरफ ऊपर से एक, दो और एक नीचे में। तो देखिए दाहिने तरफ सबसे नीचे में ए, ये है Ageratum कोनिजॉइडिस या Ageratum बोला जाता है, और सबसे ऊपर में जो है वह है पार्थेनियम हिस्टेरोकार्पस, इसको जो है कैरेट ग्रास के नाम से भी जाना जाता है। ये दोनों वीड हैं, आपके महाविद्यालय के कैंपस में भी ये बहुत उगे रहते हैं। और ऊपर से जो दूसरे नंबर पर है इधर दाहिने साइड में, यह है Tridex प्रोकम्बेंस, Tridex इसको कहते हैं। तो तीन नाम अभी मैं सामने रख रहा हूँ, एक सबसे नीचे में Ageratum कोनिजॉइडिस, सबसे ऊपर में पार्थेनियम हिस्टेरोकार्पस और उसके नीचे में Tridex प्रोकम्बेंस। तो ये तीन आपके प्रायोगिक कार्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए, ये इसके सदस्य हैं, हम लोग बड़ी मज़े से कहीं भी इसे घूमते फिरते वीड के रूप में देख सकते हैं। अब हम लोग जानते हैं कि सूर्यमुखी होता है, वह भी इसी कुल का है, और गेंदा, मैरीगोल्ड इतना इस्तेमाल में आता है, आप सभी जानते हैं, यह भी इसी कुल का है। ये बाएं तरफ ऊपर में देखिए सनफ्लावर है, उसके नीचे डेजी है।
यह भी बहुत बढ़िया फ्लावर ऑर्नामेंटल है। और उसके नीचे केसर है, केसर जो कश्मीर में होता है ये उसका है। और उसके नीचे डहलिया है, और डहलिया से अब हॉरिजेंटल बढ़ा जाए तो दूसरे नंबर पे लिखा भी हुआ है, ब्लू कलर का फ्लावर है, चिकोरियम इंटाइबस। इसकी कॉफ़ी में ब्लेंडिंग के काम में लाया जाता है। और उसके भी बगल में जो है वह स्वीट सुल्तान है, इसका स्वीट सुल्तान नाम से यह जाना जाता है। बहुत बढ़िया फ्लावर है और गार्डन और पार्क में आपको मिलेगा। और उसके बगल में यह सोवी फ्लावर है, यह क्राइसेंथेमम है। और फिर हम लोग घूम के उधर Ageratum की तरफ आ गए, Ageratum कोनिजॉइडिस लास्ट वाला। तो इस प्रकार से ये कुछ महत्वपूर्ण प्लांट हैं जिनसे हम लोग परिचित हो जाएं। तो सबसे पहले तो गेंदे का फूल का नाम लिए, उसी से आप सब परिचित हो गए, सूर्यमुखी से हो गए, और डहलिया, क्राइसेंथेमम, स्वीट सुल्तान, chicory, केसर, डेजी, ये सब नाम आ रहे हैं। तो ठीक है, देखिए 900 जेनेरा और 13,000 स्पीसीज वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन के हैं। यह बहुत ही एडवांस और सक्सेसफुल फैमिली है। World wide distribution, advance and successful family. 138 genera and 708 species are reported in India. And sunflower, chicory, safflower, safflower kesar कहते हैं, marigold, calendula, dahlia, cosmos, zinnia are familiar example. Flowers are found in head which may homogamous head, जैसे एग्जाम्पल के लिए वेरोनिका, Ageratum, इनमें ऑल फ्लावर्स एलाइक होंगे और ये बाइसेक्सुअल होंगे। ये ट्यूबुलर भी हो सकते हैं अथवा लिगुलेट हो सकते हैं। और heterogamous हेड जो है दो भाग में है, Homogamous और heterogamous, तो अलग-अलग प्लांट में अलग-अलग। यहाँ छोटा में देखा जाए होमोजैंग, homogamous head Veronica, Ageratum, all flowers alike. और heterogamous head Tridex. There is ray and disc floret differentiation in the flowers, ray floret and disc floret, तो heterogamous हो जाएगा Tridex. आइए अब इसकी हैबिट देखें। यह यूजुअली एनुअल है और पेरिनियल हर्ब भी हो सकते हैं। रूट इनका टैप रूट है, ब्रांच सिस्टम होता है, स्टेम हर्बेसियस होता है, इरेक्ट होता है, एरियल होता है, सिलिंड्रिकल होता है, branched, solid, hairy and purple green.
इनके लीफ कॉलिन एंड रैमल होते हैं, लोअर लीफ अपोजिट होते हैं और अपर लीफ अल्टरनेट होते हैं। यह एक से स्टिपुलेट होता है, स्टिपुल्स नहीं पाया जाएगा, सिंपल लीफ होगा, पेटियोलेट होगा, डंडी भी होगा, इसमें पेटियोल भी रहेगा, ओवेट इसका शेप है और सेरेट इसका मार्जिन है। एक्यूट ऊपर में यह पॉइंटेड हो जाता है जिसे एक्यूट कहते हैं। हेयरी होगा, यूनिकॉस्टेट और रेटिकुलेट विनेशन होगा। इनफ्लोरेसेंस इसमें कैपिचुलम या हेड होता है। Homogamous Ageratum में होता है, जानते हैं, Tridex में heterogamous. Flowers tubular, involucre of bracts present for protective, for protection. Flower bracteate होगा, सेसाइल होगा, कंप्लीट होगा, एक्टिनोमार्फिक होगा, बाइसेक्सुअल होगा, पेंटामेरस होगा, इपीगाइनस होगा और साइक्लिक रहेंगे। कैलिक्स इसमें पांच सेपल होते हैं, यह पॉलीसिपेलस होता है, मतलब सारे सेपल्स फ्री रहेंगे। वाल्वेट एस्टिवेशन इनका होता है, सभी की मार्जिन एक दूसरे से टच करते हुए इक्वल लेवल पे रहेगी पांचों, अ, सेपल की। And reduce to hairy pappus, और कई जगहों पे यह हेयरी pappus में हेयर लाइक स्ट्रक्चर में रिड्यूस होके हेयर लाइक स्ट्रक्चर का निर्माण कर देता है, जिससे यह हल्का होता है और नॉन इंडोस्पर्मिक सीड होने के कारण और हल्का होता है और यह उड़ते हुए दूर तक डिस्पर्सल होता है सीड का। अब आइए इसका कोरोला देखें। फाइव पेटल्स होंगे, सभी यूनाइटेड होंगे, इसलिए इनको गैमोपिटाइलस कहते हैं। एस्टिवेशन इनमें वाल्वेट होगा। वाल्वेट कहने का मतलब प्रत्येक पेटल्स जो पांच पेटल्स हैं उनके मार्जिन सभी के बराबर एक लेवल में रहेंगे। यह ट्यूबुलर होगा, वायोलेट कलर का हो सकता है, हेयरी हो सकता है। एंड्रोसियम पांच स्टेमेन होंगे, सिनजेनेसियस होगा। स्टेमेन में एंथर कनेक्टिव और फिलामेंट रहता है। ऊपर में यदि पांचों का एंथर आपस में जुड़ा रहे तो इस कंडीशन को सिनजेनेसियस कहते हैं। इपीपिटेलस पेटल से जुड़ा हुआ स्टेमेन अपने फिलामेंट के द्वारा। Anthers join round the style, dithecous दो दाने वाले होते हैं, बेसिफिक्स्ड आधार से जुड़े रहते हैं और इंड्रोज इनका माउथ अंदर की तरफ रहता है। गाइनोसियम is bicarpellary, दो कार्पेल होंगे, सिनकार्पस जुड़े हुए दोनों कार्पेल होंगे। इंफीरियर ओवेरी इंफीरियर होगी, यूनिलॉकुलर एक ही चैम्बर होगा विथ वन बेसल ओव्यूल और एक ही ओव्यूल उसमें रहेगा।
इनका प्लेसेंटेशन बेसल होगा, स्टाइल लॉन्ग होंगे, स्टिग्मा बाइफिड होगा, हेयरी होगा और फ्रूट इसमें cypsella होता है और सीड इसका नॉन इंडोस्पर्मिक। अब देखिए सीड तक हम लोग आए। अब जो है ये इसके फ्लावर का एलएस वगैरह दिखाया गया है तरह तरह से। यहाँ देखिए एक प्लांट है जिसकी जिसकी पत्ती के साथ। अब यहाँ पर भी जो मैं पीछे बोला हूँ पेटियोलेट, सेरेट मार्जिन और एपेक्स में जो एक्यूट बोला जाता है, ऊपर में पेपिला जैसा निकला हुआ है, टैपरिंग होके पॉइंटेड हो जाता है। <coughs> इनका जो हेड है उसका एलएस है, एक ऊपर में छोटा में है और दाहिने साइड में देखिए इन्फ्लोरेसेंस लिख के सबसे नीचे में जो है ये यहाँ पर डिस्क वाला जो बीच का हिस्सा है वहाँ पर फूल अलग तरह के हैं और डिस्क फ्लोरेट हैं और जो पत्ता जैसा कलर्ड निकला हुआ है वो सब ray floret हैं और इसका कन्वेक्स ये रिसेप्टिकल है जिस पर ये फ्लावर ग्रो किए रहते हैं। तो प्रत्येक ये छोटा वाला हिस्सा यूनिट को फ्लावर कहते हैं। ऐसा गेंदा में भी देखिएगा और किसी में भी आप तोड़ के उसे देख लीजिए, सब अलग अलग हो जाएंगे। और उसके ऊपर में स्टिग्मा जो बाइफिड बताए थे ऊपर, स्टाइल लॉन्ग है, उसके बाद एंथर दिख रहा है, कोरोला है पीले रंग का, सेपल है हरे रंग का, ओवेरी है, इन्फीरियर ओवेरी का पोजीशन, सारे पार्ट से नीचे ओवेरी है तो इन्फीरियर ओवेरी। और देखिए ब्रैक्ट्स भी इसके अंदर पाया जाता है। तो इस प्रकार से ये एलएस में इनका स्वरूप दिखाने का प्रयास किया गया है, फ्लावर का एलएस। अब इसमें आपको मैंने बताया कि देखिए बीच में डिस्क फ्लोरेट और किनारे किनारे पेरीफेरी पे ray floret रहते हैं। अब ये डिस्क फ्लोरेट और ray floret ये दोनों यहाँ पर दिखाया गया है। जैसे ये बाएं तरफ जो यहाँ पर तस्वीर है नीचे में, बाएं वाला जो फ्लावर है वह डिस्क फ्लोरेट है और दाहिने वाला दोनों डिस्क फ्लोरेट है। बाएं वाला का एलएस यहाँ पर काट के दूसरा लगाया गया है, तो एक ऐसे जैसे दिखेगा और एक एलएस काटने पर दिखेगा।
और ray floret देखिए यहाँ पर है। इन दोनों में देखिए थोड़ा सा फ़र्क होता है डिस्क और ray floret में। अभी हम लोग आगे एक टेबल के फॉर्म में इनके जो कठिन और महत्वपूर्ण शब्द हैं टर्म, उन पर भी जिक्र हम लोग करेंगे, वहाँ एक बार फिर हम लोग देखेंगे। अब ये देखिए यहाँ पर इसी चीज़ को एक बार पुनः दिखाने का प्रयास किया, एक कैपिचुलम, ये रिसेप्टिकल, पेडंकल इसका, और उसके बाद corolla of ray floret, ray floret का कोरोला ऐसे बाहर निकला हुआ है, ये पेरीफेरी पे पाया जा रहा है। और सेंट्रल डिस्क में कोरोला ऑफ disc floret ये ब्लू कलर का दिखाया गया है। ओवेरी का पोजीशन ये है, इंफीरियर ओवेरी, देखिए कोरोला ब्लू कलर वाला उसके ऊपर निकला हुआ है। और ये देखिए इसके फ्लोरल फार्मूला है, एक ब्लैक एंड वाइट में है और ये दो जो हैं कलर्ड हैं। अब जो सेपल वाला सबसे बाहर में आप देख रहे हैं कि ब्रैक्ट है, ऊपर में मदर एक्सिस है, और देखिए डॉटेड स्ट्रक्चर इसको मिलाया गया है। कहने का तात्पर्य यह है कि ये pappus कहा जाएगा क्योंकि यह हेयरी हो गया है। <coughs> यहाँ पर देखिए बाएं में disc floret है और दाहिने में ray floret है। ओके, कलर डायग्राम बाएं और दाएं, बाएं में disc floret है और दाहिने में ray floret है। जो disc floret है देखिए इसमें बाहर में ब्रैक्ट है, ब्रैक्ट दोनों में है। उसके बाद आप इसका एस्टिवेशन देखने का कोशिश करिए तो एक तो गैमोसेपल सब जुड़ा हुआ और उसके बाद एक ही लेवल पर है। पेटल पे आइए, पेटल पर भी एक ही लेवल पे सारे पेटल के किनारे हैं, पांच पेटल हैं। अब देखिए उसके नीचे देखिए पेटल से एक डंडी निकला हुआ है और वो ले जाके आगे एंथर से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब कि इसका फिलामेंट कहाँ जुड़ा हुआ है, पेटल से जुड़ा हुआ है। ये एपीपिटेलस कंडीशन कहा जाता है। अच्छा, अब जरा इनके एंथर देखिए, ऊपर में जो स्ट्रक्चर है बीच साइड में डंडी के ऊपर के हिस्से में, हाँ, वो फिलामेंट है, पेटल से जुड़ा हुआ फिलामेंट, और फिलामेंट के ऊपर में एंथर, और ये पांच एंथर, और पांचों एंथर आपस में जुड़े हुए हैं। तो इस कंडीशन को सिंजेनेसियस कहते हैं। क्यों? क्योंकि एंथर तो जुड़ा हुआ है, पर जरा इसका फिलामेंट देखिए जो पांचों पेटल से जुड़े हुए हैं, तो वो पेटल से जुड़े हुए हैं पर आपस में नहीं जुड़े हुए हैं। तो जब एंथर जुड़ा हुआ हो और पेटल फ्री हो तो इसको कहते हैं syngenesious condition. Bicarpellary syncarpous, single chamber unilocular, basal ovule. क्या चीज़ होगा? बैसल ओव्यूल आधार से ये येलो कलर का सेंटर में जो पॉइंट है वहाँ पर एक ओव्यूल निकला रहेगा, वो ओवेरी है वहाँ पे।
अब देखिए इनका फ्लोरल फार्मूला दिया हुआ है। डिस्क फ्लोरेट कैसा होगा, ब्रैक्ट होंगे, हाँ हैं, ब्रैक्टिएट हो गया। ई ब्रैक्टियोलेट, ब्रैक्टियोल नहीं पाए जाते हैं। उसके बाद ये कंप्लीट होते हैं, बाइसेक्सुअल होते हैं। के pappus, इसका मतलब कि कैलिक्स pappus में रूपांतरित हो रहा है। कोरोला फाइव, गैमोपिटेलस, और देखिए उसके बाद है ए लिखा हुआ, एंड्रोसियम है, पाँच है, यह भी गैमो है और यह भी जुड़ा हुआ है, सिंजेनेसियस कंडीशन है। अब देखिए एंथर से एक एरो मार्क गया हुआ है कहाँ पर, कोरोला पे। इस घटना को एपिपेटेलस के रूप में दर्शाया गया है। और उसके बाद बाई गाइनोसियम, बाइकार्पेलरी, सिनकार्पस, और देखिए जी के ऊपर में एक डंडी लगा हुआ है जो बता रहा है कि ये इन्फीरियर ओवेरी होगा। अब इसी तरह जब आप ray floret में जा रहे हैं तो सारे कुछ इसमें भी वही हैं, एक्सेप्ट थोड़ा परिवर्तन यहाँ पेटल में दिखाई दे रहा है, वह भी ऊपर का हिस्सा हेयरी हो गया है एंटेरियर वाला। और इसमें न तो एपिपिटेलस कंडीशन, न तो फिलामेंट, न एंथर और न सिंजेनेसियस कंडीशन, ये इतने मेल वाले पार्ट इससे एक्सक्लूड हो गए हैं। यह है डिस्क फ्लोरेट। अच्छा, एक और चीज़ आपको गौर करना है कि यहाँ परसेंट का निशान बना है, प्लस वाला गोला नहीं है। इसका मतलब ये हो गया कि ये जाइगोमार्फिक हो गए। अब देखिए इस फैमिली का हम लोगों ने डिस्क्रिप्शन लिया, फ्लोरल डायग्राम, फ्लावर देखा, इससे हम लोग परिचित हुए। गेंदा, सूर्यमुखी, डहलिया, डेसी, Ageratum, Tridex, गेंदा इत्यादि के द्वारा, सूरजमुखी। अब देखिए हम लोग आ गए कहाँ पे, इसका सिस्टमेटिक पोजीशन क्या है फैमिली का ये जाने। तो यह किंगडम प्लेनेटी में है क्योंकि रिजिड सेल वाल है, प्लांट का ये निशानी है प्लांट सेल का। सब किंगडम फैनेरोगेम्स है, बियर फ्लावर होता है तो इसको फैनेरोगेम्स कह दिए, फ्लावरिंग प्लांट। और क्लास इसका है डाई कॉटिलेडन, दो कॉटिलेडन होगा, और साथ में यह भी खूबी है कि नेट वेंड होता है, रेटिकुलेट विनेशन होता है, और पेंटामेरस फ्लावर होते हैं। अधिकतर अंग, अधिकतर वर्ल पाँच पाँच के गुणक में यदि रहें तो इनको पेंटामेरस कहा जाएगा। सब क्लास गैमोपिटैली, क्यों? गैमो मतलब पेटल फ्यूज, तो यह गैमोपिटैली है। सीरीज इसका इन्फेरे है। इन्फेरे का खासियत क्या है सीरीज का, कि इसका ओवेरी इन्फीरियर होगा। स्टेमन कितने होंगे? As many as corolla lobes, corolla के लोब पाँच, एंड एंथर पाँच, एंडोसियम पाँच, स्टेमन पाँच।
ऑर्डर एस्टेरेल्स, एस्टेरेल्स ऑर्डर की खासियत है इपीपिटेलस होता है स्टेमेन और ओवेरी होगी यूनिलॉकुलर और उसमें सिंगल ओव्यूल पाया जाएगा, तो ये एस्टेरेल्स ऑर्डर का खासियत है। और यदि फैमिली Asteraceae को छोटा में जानना चाहें, जो इसका डिस्टिंग्विशिंग फीचर है और फैमिली से इसे अलग कर देगा, तो वो आता है कि लीव्स इसमें अल्टरनेट होंगे और हेड या कैपिचुलम इसका इन्फ्लोरेसेंस होगा, pappus calyx is reduced to pappus, epipetalous होगा और सिनजिनेसियस होगा, माने इसके एंथर आपस में मिले रहेंगे, फिलामेंट फ्री रहेगा। तो ये Asteraceae फैमिली को छोटा में जाना जाता है। और भी छोटा जानने का मन करता है तो हेड या कैपिचुलम है, it is enough to identify the family. ठीक है, जैसे कुछ फैमिलीज को सिर्फ उसके इन्फ्लोरेसेंस पे आप पकड़ लेंगे, वर्टिसिलास्टर लैबिएटी, स्पाइडिक्स मुजेसी, उसी तरह कैपिचुलम या हेड, ये क्या चीज़ हो गया, कंपोजिटी या Asteraceae, इसका पुराना नाम कंपोजिटी है। ठीक है, ये इसका सिस्टमेटिक पोजीशन हो गया। अब हम लोग कुछ टर्म्स देख लें जो यहाँ इस्तेमाल हुए हैं और आपके लिए महत्वपूर्ण है। पहली चीज़ है capitulum, axis flattens at tip in convex thalamus. Axis एक रिसेप्टिकल टाइप का स्थान रहेगा, एक कन्वेक्स स्थान उभरा हुआ होगा और aggregation of many flowers on convex receptacle, उस कन्वेक्स रिसेप्टिकल पे मेनी फ्लावर्स पाए जाएंगे। एक्टिनोमार्फिक एंड जाइगोमार्फिक, देखिए इसमें दो फ्लावर हैं, एक को एक्टिनोमार्फिक कहा गया है, दूसरे में परसेंट का निशान लगाया गया था, वो जाइगोमार्फिक था। इसका मतलब ray floret जो है वो एक्टिनोमार्फिक है और जाइगोमार्फिक है disc floret. अब इसका, इसके मतलब जानने के पहले एक चीज़ और जान लीजिए, जब कोई एक्टिनोमार्फिक बोले तो तुरंत समझिए कि ये रेगुलर बोल रहे हैं। रेगुलर और एक्टिनोमार्फिक एक ही चीज़ है। ठीक है, अब हम लोग इसका मतलब समझें। पहले actinomorphic, parts of each whorl is similar, जैसे चार वर्ल फ्लावर में होता है, कैलिक्स कोरोला एंड्रोसियम गाइनोसियम, तो इनके यूनिट होते हैं, कैलिक्स के यूनिट सेपल, कोरोला के यूनिट पेटल। ठीक है, तो इसी प्रकार से ये जो चार वर्ल हैं, ये चारों वर्ल के प्रत्येक पार्ट एक दूसरे से समान होते हैं, एलाइक होते हैं। ये नहीं कि दो स्टामेन डाइथिकस और एक मोनोथिकस कुकुरबिटेसी, ऐसा नहीं, सब कैसे होंगे, एक जैसे होंगे। Parts of each whorl is similar and divided in two equal half, और दो भाग में एकदम से बांटे जा सकते हैं। फ्रॉम सेवरल मेडियन लाइन, एक लॉन्गिट्यूडनल रेखा खींचे किसी भी तरफ से फ्लावर के अनेक स्थानों से, तो आप देखेंगे कि बराबर बराबर दो भाग में बंट जा रहा है, तभी यह एक्टिनोमार्फिक है। अच्छा, ऑब्लिक, अब जाइगोमार्फिक में क्या होगा, तो when one or more whorl have unequal part, किसी न किसी वर्ल में अनइक्वल पार्ट हो जाए, and can be divided in two equal half only on one plane. मज़े की बात है, ये दोनों घटना इसी में ऊपर जो फूल दिया गया है उसे दो भाग में बांट के देखिए, जहाँ पर तीन कोरोला दिखाया गया था उसे जाइगोमार्फिक कहा गया है, तो वहाँ से जब उसको काटेंगे तो एक मीडियन लाइन से तो वो बराबर बराबर दो भाग में बट सकता है, पर और जगहों से काटेंगे तो नहीं बन-, बनेगा। और all parts are not alike, दूसरा फार्मूला ये भी है वो समझने का। तो तीन पेटल हैं, बाकी pappus जैसे, बाकी हेयरी स्ट्रक्चर जैसे उसमें बने हैं, डॉटेड लाइन से दिखाया गया है। चलिए, अब फ्लावर दो तरह के, एक लिगुलेट और एक ट्यूबुलर। तो लिगुलेट में क्या होगा, जहाँ पर पेटल येलो कलर का बड़ा सा निकला हुआ देखें पेरीफेरी में पाया जाता है, तो जो लिगुलेट फ्लावर है यह जाइगोमार्फिक गैमोपिटेलस कोरोला, हाँ, यह जाइगोमार्फिक और गैमोपिटेलस होगा, और corolla tube narrow below and flattened above. जो कोरोला एक गैमो होगा माने जुड़ा हुआ है गैमोपिटेलस, तो ये जुड़ेगा आपस में तो एक कप या ट्यूब के, पतला सा ट्यूब के समान संरचना बताएगा, बनाएगा। तो ये ट्यूब जो है वह नीचे में नैरो होता है, पतला होता है, और ऊपर जाके पत्ते की तरफ फैल जाता है। याद करिए आप ray floret, एक बार पीछे जाइएगा यहाँ से और ray floret देखिएगा। तो जब ray floret देखिएगा, येलो कलर का पेरीफेरी पे जो बाहर की ओर निकला हुआ है, एल एस ऑफ फ्लावर में देखिएगा, तो आ, बिलो में फ्लैट, ऊपर में फ्लैटन हो गया, चपटा हो गया पत्ता की तरह, और नीचे में वह ट्यूब के समान है, तो नीचे नैरो और ऊपर वाइड फ्लैटेंड। अच्छा, अब ट्यूब, ट्यूबुलर देखिए, ट्यूबुलर टाइप का दूसरा दो तरह के फूल हो सकते हैं, लिगुलेट एंड ट्यूबुलर। तो जो ट्यूबुलर होगा गैमोपिटेलस कोरोला, पेटल सब क्या रहेंगे, फ्यूज रहेंगे, फ्यूज होके एक ट्यूब का निर्माण करेंगे।
अब it is the tube is, corolla tube is equally expanded from the base to apex. जब केंद्र वाला जो डिस्क फ्लोरेट हैं सेंटर में जो पाए जाते हैं उनको जब देखिएगा, जिस पर ब्लू कलर का ऊपर में आपने देखा होगा, आ, उसके कोरोला थे, तो ये क्या होता है, ये समान घेरा का ये ट्यूब ऊपर जाएगा, ऐसा नहीं कि नीचे नैरो ऊपर फ्लैटेंड, एकदम इक्वल ऐसे जाएगा, नैरो ट्यूब इक्वली एक्सपेंडेड उसको कहते हैं, माने बराबर हर जगह उसकी चौड़ाई रहेगी from base to apex, base से लेके एपेक्स तक। तो ये ट्यूबुलर हो गया। अच्छा, अब चलिए डिस्क फ्लोरेट और ray floret भी हम लोग जान लें। Flowers at central disc and bisexual tubular, अभी जो ब्लू कलर वाला बताए हैं डिस्क फ्लोरेट उसको कहा गया। और ray floret कौन है? जो कि किनारे पर हैं, पेरीफेरी पे पाए जाएंगे। ये न्यूट्रल या यूनिसेक्सुअल हैं। ऊपर में फीमेल पार्ट था, आपको याद होगा, मेल पार्ट उसमें नहीं था। ये लिग्यूलेट होते हैं। अब दो शब्द और आता है, Homogamous और heterogamous. अभी ऊपर में आरंभिक स्लाइड में मैंने बताया था कि homogamous all flowers in head are alike, सारे फ्लावर एक जैसे रहेंगे। लिगुलेट और ट्यूबुलर ऐसे करके बंटवारा नहीं रहेगा डिस्क एंड ray floret का, ऑल फ्लावर्स एलाइक एक जैसे रहेंगे। तो एग्जाम्पल क्या होगा, Ageratum कोनिजॉइडिस, वहाँ दिया भी है फर्स्ट स्लाइड में। अच्छा, यहीं पे अब दूसरा ray floret flowers at periphery पाए जाएंगे, और यह न्यूट्रल नहीं heterogamous मैं बता रहा था। Homogamous सारे फूल एक जैसे, हेड में सारे फ्लोरेट एक जैसे होंगे, तो homogamous. Example Ageratum conyzoides. Heterogamous more than one type of flower in the same inflorescence, same head, same cyathium, usually ray and disc floret. इसमें दोनों प्रकार के फ्लोरेट का विभेदन होगा। तो बताइए कि ऊपर में जो फूल का हम लोग चर्चा कर रहे थे वो कैसा था, heterogamous था कि Homogamous? Heterogamous. एग्जाम्पल इसका क्या दीजिएगा, Tridex दीजिएगा। Heterogamous Tridex, homogamous Ageratum. ठीक है, अब आइए इपीपिटेलस की ओर चला जाए। Stamens adhering to corolla by filament, तो ये इपीपिटेलस पहले ही बताया गया है।
सिनजेनेसियस, यहाँ सिनजेने लिखा हुआ है, दो लेटर छूट गया है, सिनजेनेसियस क्या कहते हैं, फिर से बोलिए, सिनजेनेसियस। इसमें एंथर यूनाइटेड होगा और फिलामेंट फ्री रहेगा। Pappus, calyx reduce to hairy structure, pappus कहेंगे। cypsella, cypsella इसके फ्रूट को कहते हैं। ये dry in indehiscent one seeded fruit, एक ऐसा फल जिसमें एक ही सीड होता है और वो ड्राई होता है और इनडेहिसेंट होता है। और ये किससे विकसित होगा? तो बाइकार्पेलरी, सिनकार्पस, इन्फीरियर और यूनिलॉकुलर ओवेरी के साथ। ये टर्म आपके बहुत महत्वपूर्ण है और आपका एक सवाल ऐसा आता है जिसमें जो भी फैमिलीज आप पढ़ेंगे उन फैमिली के टर्म ही पूछे जाते हैं। जैसे साइथियम या हेड हो सकता है, जैसे वर्टिसिलास्टर हो सकता है, जैसे ऑब्डिप्लोस्टेमनस हो सकता है, जैसे डाइडिनेमस हो सकता है, टेट्राडिनेमस होता हो सकता है, गाइनोबेसिक स्टाइल हो सकता है, हाइपोक्रेटरी फार्म कोरोला हो सकता है, क्रूसीफॉर्म कोरोला हो सकता है। ऐसे बीसियों शब्द आएँगे, बीस पच्चीस आप चुन के पहले अनसाल्व से देख के रख लेंगे तो भी आप लोग को एक सवाल इससे आ जाएगा। ऑप्डिप्लोस्टेमनस हो सकता है, सिनेंड्रस हो सकता है, सिनेंड्रस, गाइनेंड्रियम हो सकता है, एस्क्लेपियाडेसी वाला। तो इस प्रकार से ये टर्म आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण है। चलिए, अब इस फैमिली का आर्थिक महत्व क्या है? ओर्नामेंटल तो है ही, हम लोग अनेक देखा। हेलियंथस ट्यूबरोसम के ट्यूबर को वेजिटेबल के रूप में इस्तेमाल करते हैं। The root of Tragopogon edible होता है। The root of Cichorium intybus बहुत महत्वपूर्ण। Roots of Cichorium intybus are used in blending coffee. Coffee में जो मिलावट किया जाता है वो किस चीज़ का होता है? चिकोरियम इंटाइबस का रूट होता है। The seeds of Helianthus annuus, sunflower, सूर्यमुखी जानते हैं, या या जो है ओर्नामेंटल तो है ही, लेकिन इसके और भी बहुत महत्वपूर्ण हैं। Are source of edible fatty oil, और वो फैटी ऑयल सूर्यमुखी के तेल की यह विशेषता है कि यह पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड इनमें पाया जाता है, जो हृदय को स्वस्थ रखने में महत्वपूर्ण होता है। कार्थेमस टिंक्टोरियस, यह ऑयल सीड क्रॉप है। This plant yields red colour dye as well, लाल रंग बनाता है का स्रोत है ये पौधा, जैसे इंडिगो से ब्लू आता है।
यह फ्लाई रिपेलेंट भी है। The flower head of Spilanthus paniculata are chewed to relieve toothache and infections of throat and gum. ये प्लांट का जो फ्लावर का हेड है, इसको चबाया जाए तो दांत का दर्द दूर हो जाता है और गले का खराश भी दूर करता है। और एक ये भी जान लीजिए कि हम लोग अपने बच्चे के अनुभव से गेंदे के पत्ती को हाथ में मसल के यदि कहीं चोट लग जाए लगा दीजिए, वह एंटीसेप्टिक होता है। Florets of Calendula officinalis, lavender का नाम हमारे ख्याल से कैलेंडुला ऑफिसिनेलिस है। Used in sprain, bruises and rashes, कहीं मोच आ जाए तो उसमें लगाया जा सकता है। कॉमर्शियल इंसेक्टिसाइड, प्लांट सोर्स का एक इंसेक्टिसाइड प्राप्त होता है, इंसेक्टिसाइड यील्ड करने वाला प्लांट है, जिसे कहते हैं क्राइसेंथेमम साइनेरोएफोलियम, साइनेरिएफोलियम, क्राइसेंथेमम साई साइनेरिएफोलियम, साइनेरिएफोलियम, क्राइसेंथेमम साइनेरिएफोलियम, और उस इंसेक्टिसाइड का नाम है पायरेथ्रम। अब हम लोग इसके फाइलोजेनी पे थोड़ा विचार करेंगे। देखिए, Asteraceae is one of the most advance, सबसे एडवांस नहीं है तो ग्रासेज में चला जाएगा। वैसे भी डाइकाट से मोनोकाट एडवांस और मोनोकाट में ग्रासेस एट the top, लेकिन फिर भी अपनी कॉस्मोपॉलिटन होने के वजह से कि हर जगह पाए जाते हैं, इसकी स्पेसीज कितने हैं और इसके कितने एडेशन एंड कोहेशन है, जो कि क्लियर साइन ऑफ एडवांसमेंट होता है। पार्ट यदि आपस में जुड़े रहें, रिड्यूस रहें, तो इसे एडवांस कहा जाता है। तो इस आधार पे ये एडवांस फैमिली अभी हम लोग देख रहे हैं, यह one of the most advance family है और मोस्ट सक्सेसफुल फैमिली भी है। किन कारणों से? पेटल्स देखिए इसका फ्यूज्ड है, calyx is reduced to hairy pappus, inflorescence आपस में सब एक जुड़ के एक दूसरे का प्रोटेक्शन, फूल इतनी छोटी छोटी और वो डिस्क और ray floret ढेर सारे कन्वेक्स रिसेप्टिकल पर फूल ग्रो करके एक बड़ा सा गेंदा का फूल जैसे देखिए, तो ये लार्ज एंड स्लो सोवी हो जाते हैं और इंसेक्ट इनसे अट्रैक्ट होते हैं और यह एक इनकी एडवांसमेंट का यह भी एक साइन है। They protect among themselves by grouping together in the head. Though small flower but many grouped in head becomes large and showy attract insect for cross pollination.
Head is differentiated in ray and disc floret. Actino and zygomorphic both forms are known. Zygomorphy is definite sign of advancement. Anthers are syngenesious. Anthers जुड़े हुए हैं, फ्यूज कर गए हैं, that is anther united. Styles free, epipetalous. देखिए एंथर फिलामेंट के द्वारा पेटल से जुड़ा हुआ है, ओवेरी इंफीरियर होना एडवांसमेंट है, cypsella फ्रूट भी एडवांसमेंट है। न नॉन इंडोस्पर्मिक सीड, सीड में इंडोस्पर्म नहीं पाया जाएगा, हल्के होंगे और pappus के सहारे उड़ते हुए दूर तक जाएंगे। अब देखिए बेंथम एंड हुकर ने तेरह ट्राइब रिकॉग्नाइज किया है इसमें, और वह फ्लावर के आधार पे यह रिकॉग्निशन हुआ है। और मोस्ट ऑफ the authors, हर कोई लगभग इनको एस्टेरेल्स में ही आर्डर में Asteraceae फैमिली को रखा गया है। ठीक है दोस्तों, आ, ये तो आ, Asteraceae के हर स्वरूप को हम लोगों ने देखा डिस्क्रिप्शन के अलावे भी, to create interest among you many flowers as well. अब हम कुछ सवाल करेंगे जिन सवालों का आपको जवाब देना पड़ेगा, जवाब देना होगा, लिख के व्हाट्सएप पे मैं मैसेज कर दीजिएगा। तो पहला सवाल ये है कि give an example of a homogamous head and a heterogamous head. एक एक एग्जाम्पल प्लांट का दोनों में से देना है। क्या चीज़? पहला सवाल है ये, Homogamous हेड का एक एग्जाम्पल दीजिए, बोटेनिकल नेम, और एक heterogamous हेड जिस प्लांट में पाया जाता है उसका एग्जाम्पल दीजिए। दूसरा सवाल ये है कि what is difference between ray floret and disc floret. ज़्यादा नहीं, दो अंतर आप बताएंगे, दो या तीन, दो से तीन अंतर बताएंगे ray फ्लोरेट और डिस, डिस्क फ्लोरेट में। तीसरा सवाल है कि what is capitulum, capitulum क्या है, यह एक माने यह जो कुछ भी है उसके बारे में आप दो तीन लाइन में इसका जवाब देंगे बस। चौथा सवाल है कि इसके फ्रूट का क्या नाम है, इसके फ्रूट का नाम क्या है। और लास्ट सवाल है आपके लिए pappus क्या है? इन इतने सवालों का आप जवाब देंगे। धन्यवाद, आपने ध्यान से मुझे सुना, इसके लिए thank you very much.